दोस्तों, अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, IPL 2024 के बाद इन 5 विकेट कीपर का करियर हो जाएगा समाप्त, जिनका नाम सुनकर आप भी हो जाएंगे हैरान। जी हां दोस्तों, IPL 2024 की तैयारी में भारतीय टीम लग चुकी है, लेकिन इस बीच IPL 2024 का यह सीजन 5 विकेट कीपर खिलाड़ियों के लिए अंतिम सीजन साबित होने वाला है। तो आखिरकार कौन है वह 5 विकेट कीपर खिलाड़ी जो IPL 2024 के तुरंत बाद अपने करियर को समाप्त कर देंगे, ये तो आपको बताएंगे। साथ में इसकी वजह के बारे में हम आपको बताने वाले हैं, तो जानने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, महेंद्र सिंह धोनी, ईशान किशन, दिनेश कार्तिक और श्रीकर भरत में कौन है खतरनाक विकेट कीपर बल्लेबाज? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, IPL 2024 को शुरू होने में मात्र 16 दिन का समय रह गया है। ऐसे में IPL 2024 की तैयारी में सभी टीमें लग चुकी हैं। हालांकि इस बार के आईपीएल के तुरंत बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेला जाएगा। वहीं अगले साल का आईपीएल काफी ज्यादा बदला हुआ दिखाई देने वाला है, क्योंकि इस बार IPL 2024 के अंदर 5 दिग्गज विकेट कीपर खिलाड़ियों का करियर अंतिम पड़ाव पर रहेगा। इसके बाद ये सभी 5 बड़े विकेट कीपर खिलाड़ी अंतिम बार खेलते हुए दिखाई देंगे और अपने करियर को समाप्त कर देंगे। तो आइए उनके बारे में विस्तार से जानते हैं, जिनमें सबसे पहले और बड़ा नाम महेंद्र सिंह धोनी का आता है। आपको बता दें, आईपीएल के सबसे खतरनाक विकेट कीपर बल्लेबाज और कप्तान के रूप में बेशुमार महेंद्र सिंह धोनी का IPL 2024 अंतिम सीजन रहने वाला है, क्योंकि अगले साल बड़ी नीलामी होने वाली है। ऐसे में महेंद्र सिंह धोनी अपने आप संन्यास ले सकते हैं और संन्यास का ऐलान कर सकते हैं। हालांकि IPL 2023 के समापन के बाद उन्होंने संन्यास का ऐलान करने का विचार किया, लेकिन दर्शकों के प्रेम को देखते हुए IPL 2024 में उन्होंने खेलना जारी रखा। लेकिन अब माना जा रहा है कि IPL 2024 के अंदर वह नए रोल के साथ टीम के अंदर शामिल होने वाले हैं, जिसके चलते उनको बतौर खिलाड़ी करियर समाप्त हो जाएगा। वहीं दूसरे खिलाड़ी के तौर पर रिद्धिमान साहा का नाम सामने आ रहा है। दरअसल ये खिलाड़ी 37 वर्ष का है और इस साल के बाद बड़ी नीलामी होने वाली है। ऐसे में खिलाड़ी 38 वर्ष का हो जाएगा, जिसके चलते माना जा रहा है कि खिलाड़ी अपने आप संन्यास का ऐलान कर देगा और अगर संन्यास का ऐलान भी नहीं करता तो इस खिलाड़ी को कोई भी लेने की कोशिश भविष्य में करते हुए दिखेगा नहीं। इसके अलावा तीसरा खिलाड़ी और कोई नहीं बल्कि बेंगलुरु की टीम का महान बल्लेबाज दिनेश कार्तिक है। दरअसल दिनेश कार्तिक को इस साल बेंगलुरु में आखिरी बार रिटेन किया है, क्योंकि इनका कुछ खास प्रदर्शन लगातार देखने को नहीं मिलता। ऐसे में इनको एक बार फिर से मौका दिया गया है, परंतु अगली बार बड़ी नीलामी को देखते हुए इनको कोई रिटेन नहीं करेगा, क्योंकि ये खिलाड़ी कमेंट्री करता हुआ दिखाई देने पर लगा है। इस खिलाड़ी की उम्र भी 38 की हो जाएगी। इसके अलावा चौथा खिलाड़ी और कोई नहीं बल्कि श्रीकर भरत है। आपको बता दें, इस खिलाड़ी ने आईपीएल के साथ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में कुछ खास कमाल नहीं किया। ऐसे में माना जा रहा है कि यह खिलाड़ी भी अभी भारतीय टीम से पहले आईपीएल में खेलता हुआ दिखाई नहीं देगा और ध्रुव के बेहतर प्रदर्शन करने के अलावा इनका भी पत्ता कट चुका है। इसके अलावा अंतिम विकेट कीपर के तौर पर ईशान किशन का नाम सामने आया है। दरअसल ईशान किशन और बीसीसीआई के बीच नाराजगी के चलते माना जा रहा है कि ईशान किशन को अब टीम में मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि इनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया गया है और Dhruv Jurel के बेहतर प्रदर्शन करने के कारण इनका बाहर होना तो तय हो गया है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इनमें से कौन सा विकेट कीपर अगले साल भी आईपीएल खेलता हुआ दिखाई देगा?
अपनी राय में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर।
दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच पाँच टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जा रही है, जहाँ इस सीरीज को टीम इंडिया ने तीन एक से जीत कर अपने नाम कर लिया है। इस बीच बीसीसीआई ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट में भारत के दो सबसे खतरनाक खिलाड़ियों को जगह नहीं मिली है। उन्हें बीसीसीआई से पंगा लेना भारी पड़ गया है। आपको बता दें, साउथ अफ्रीका दौरे से आने के बाद ईशान किशन ने कुछ पर्सनल रीजन और शारीरिक आराम बताकर अपना नाम आगामी सीरीज से वापस ले लिया था। तब से वो क्रिकेट से काफी समय से दूर चल रहे हैं, लेकिन ईशान किशन कई दफा सोशल मीडिया पर घूमते हुए नजर आए। इतना ही नहीं, वो अपने दोस्तों के साथ पार्टी करते हुए भी दिखाई दिए थे। इसके बाद तो बीसीसीआई ने उन्हें दोबारा टीम में वापसी करने का मौका नहीं दिया। बीसीसीआई ने उन्हें घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट यानी रणजी ट्रॉफी खेलने के लिए बोला, लेकिन किशन उनकी बातों को नहीं सुने और घूम रहे हैं। अभी भी उनका क्रिकेट से कोई ताल्लुकात नहीं है। लेकिन जब ये लिस्ट जारी हुई तो ईशान किशन का नाम न देखकर पूरा क्रिकेट जगत हैरान रह गया। खुद किशन भी हैरान रह गए। वहीं इस खिलाड़ी की चर्चा पूरे क्रिकेट जगत के कोने-कोने तक पहुंच चुकी है। लेकिन अब ईशान किशन के सपोर्ट में मुंबई इंडियंस के नए नवेले कप्तान हार्दिक पांड्या उतर चुके हैं और उन्होंने rohit sharma को लेकर निशाना साधते हुए हर किसी को हैरान कर देने वाला बयान भी दिया है। तो चलिए अब हम आपको हार्दिक पांड्या के बयान को सुनाते हैं। आखिर क्या कुछ पांड्या ने रोहित के निशाना साधते हुए ईशान किशन के सपोर्ट में कहा है। घमंडी हार्दिक पांड्या ने ईशान किशन का सपोर्ट करते हुए rohit sharma पर निशाना साधकर बयान दिया और कहा कि ईशान बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, साथ ही साथ मेरा अच्छा दोस्त भी है। उसके साथ जो कुछ भी हुआ है मैं उस पर बिलीव नहीं करता हूं। अगर rohit sharma चाहते तो ईशान किशन को दोबारा टीम में वापस ला सकते थे, लेकिन उन्होंने बिल्कुल भी नहीं किया। मगर अब तो मैं मुंबई इंडियंस का कप्तान बन चुका हूं, उसे जरूर आईपीएल में खेलने का मौका मिलेगा। पहले की तरह मनमानी नहीं चलेगी। मुझे ईशान किशन पर सबसे अधिक भरोसा है, वो मुंबई इंडियंस को जरूर खिताब दिला सकता है। उसके अंदर काफी प्रतिभा खेल की भरी हुई है, वो मुझसे काफी नजदीक है। इतने नहीं, हार्दिक पांड्या ने आगे भी बयान देते हुए कहा, चाहे कुछ भी हो जाए ईशान मुंबई की तरफ से हर मैच खेलेगा। वैसे भी अब तो मैं रिश्ते में तुम्हारा कैप्टन लगता हूं। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरह से घमंडी हार्दिक पांड्या ने रोहित को निशाना बताते हुए हैरान कर देने वाला बयान दिया है। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है, हार्दिक पांड्या और rohit sharma में से कौन है सबसे खतरनाक खिलाड़ी और कप्तान? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, बीसीसीआई ने इस समय काफी ज्यादा विवाद चल रहा है, जहां पर ईशान किशन को लेकर काफी ज्यादा बवाल मचा हुआ है। दरअसल ईशान किशन को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर नाराजगी के चलते बीसीसीआई ने कर दिया, जिसके बाद अब उनको तमाम तरह के ऑफर सामने आ रहे हैं। इस दौरान ऑस्ट्रेलिया के बाद उन्हें अमेरिका ने नेपाल और जिम्बाब्वे की टीम ने अपनी टीम की तरफ से खेलने का ऑफर दिया है, जिसके बाद अब दुनिया भर के तमाम दिग्गजों ने ईशान किशन को लेकर हैरान कर देने वाला बयान जारी कर दिया है, जिसमें शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के स्टार खिलाड़ी ईशान किशन के साथ बीसीसीआई ने काफी गलत किया है। हालांकि ईशान किशन भारतीय टीम की तरफ से खेलते दिखाई नहीं देंगे, लेकिन अगर ईशान किशन किसी और देश से खेलने का कार्य कर देते हैं तो यह भारत के लिए काफी ज्यादा शर्म की बात होगी, क्योंकि भारत को अंदाजा हो जाएगा कि उन्होंने किस खिलाड़ी को टीम से बाहर करने का फैसला किया और उनके करियर को समाप्त करने की कोशिश की है, क्योंकि ये खिलाड़ी किसी भी मैच को आसानी से पलटने का कार्य कर सकता है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है, बीसीसीआई अपने खिलाड़ियों का सम्मान नहीं करती है, ऐसे में अगर इस खिलाड़ी ने भारतीय टीम को छोड़कर किसी और देश से खेलना चाहा तो ये उनके लिए बुरी खबर रहेगी। तो वहीं रिकी पॉन्टिंग ने बयान देते हुए कहा है कि ईशान किशन भारतीय टीम के बेहतरीन बल्लेबाज हैं, उन्होंने वनडे में दोहरा शतक लगाया है। ऐसे में इस दिग्गज खिलाड़ी को बीसीसीआई नजरअंदाज कर रही है, उसको देखकर मैं काफी ज्यादा हैरान हूं। हालांकि इस खिलाड़ी ने काफी बड़ी गलती की और उन्होंने बीसीसीआई के नियम का उल्लंघन किया है, लेकिन इतनी बड़ी सजा बीसीसीआई को नहीं देनी चाहिए कि कोई खिलाड़ी अपने देश को छोड़कर किसी और देश से खेलने के लिए तैयार हो जाए। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि इस दिग्गज खिलाड़ी को अगर बीसीसीआई माफ कर सकता है तो उसे माफ अवश्य किया जाए, अन्यथा भारतीय टीम के लिए ही नहीं बल्कि पूरे क्रिकेट जगत के लिए यह शर्म की बात साबित होगी। तो वहीं केविन पीटरसन ने बयान देते हुए कहा है कि ईशान किशन भारतीय टीम के बेहतरीन खिलाड़ी हैं। ऐसे में ईशान किशन के साथ इस तरीके से बीसीसीआई ने काफी गलत कार्य किया है। मुझे ऐसा लगता है कि बीसीसीआई को इन्हें चेतावनी देने के बाद छोड़ देना चाहिए था, लेकिन जिस प्रकार से बीसीसीआई ने काफी ज्यादा दबाव डालकर ईशान किशन को मानसिक रूप से परेशान किया है, उसके बाद उन्होंने उनकी टीम छोड़ना लगभग कंफर्म हो चुका है, क्योंकि इस तरीके से कोई भी खिलाड़ी अपनी टीम को छोड़ने के लिए मजबूर नहीं हो रहा है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि बीसीसीआई को अपने खिलाड़ियों को बिल्कुल भी कद्र नहीं है, उनका ध्यान रखना चाहिए कि आपका खिलाड़ी आपके लिए देश का प्रतिनिधित्व करने वाला महान खिलाड़ी है। तो वहीं सचिन तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा है कि ईशान किशन अपने देश को छोड़कर किसी और देश से खेलते हुए दिखाई नहीं देंगे। हालांकि उनको लेकर जो खबर सामने आ रही है मेरे अनुसार तो वो अभी तक गलत है, लेकिन अगर ऐसा होता है तो बीसीसीआई के लिए काफी ज्यादा शर्मनाक बात यह रहने वाली है, क्योंकि आप ऐसे खिलाड़ी को खोने वाले हैं जो किसी भी परिस्थिति में मैच को अपने पक्ष में करने का दम रखता है। हालांकि इस खिलाड़ी के पास बेहतर प्रदर्शन करने की काफी बड़ी काबिलियत मौजूद है, लेकिन जिस प्रकार से इन्होंने सभी को दीवाना बनाया है उसको देखकर मैं काफी खुश हूं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि ईशान किशन फिलहाल की स्थिति में भारत के अलावा किसी और देश से नहीं खेलने वाले, और जो खबर है वो इस समय काफी ज्यादा गलत खबर है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, ईशान किशन को भारतीय टीम के अलावा किसी और टीम से खेलना चाहिए या फिर नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, भारतीय टीम इस समय इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेल रही है, जहां पर भारतीय टीम ने पहले मैच में सीरीज के अंदर हार का सामना किया था, लेकिन इसके बाद भारतीय टीम ने वापसी का बिगुल बजाते हुए लगातार तीन मैच में जीत दर्ज कर सीरीज को अपने नाम कर लिया और अब भारतीय टीम को अंतिम टेस्ट मैच सात मार्च से धर्मशाला के मैदान पर खेलना है, जिसके लिए दोनों टीम अपनी तैयारी में लग चुकी हैं। और लेकिन इस बीच अंतिम टेस्ट मैच के शुरू होने से पहले भारतीय टीम के महान ऑलराउंडर शार्दुल ठाकुर का तूफानी प्रदर्शन देखने को मिला। इस दौरान शार्दुल ठाकुर ने अपने शानदार प्रदर्शन के जरिए रणजी टूर्नामेंट में सभी को अपना दीवाना बनाया है और अब बीसीसीआई को सिलेक्शन के लिए अपनी तरफ आकर्षित किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें, रणजी टूर्नामेंट के अंदर सेमीफाइनल मैच खेला गया, जिसके अंदर मुंबई की टीम ने तमिलनाडु की टीम को हराकर रणजी के फाइनल में जगह कायम कर ली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रणजी के सेमीफाइनल मैच में तमिलनाडु की टीम ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करते हुए पहली पारी में एक सौ छियालीस रन बनाए और इसका पीछा करते हुए मुंबई की टीम ने तीन सौ रन पहली पारी के अंदर बनाए, लेकिन दूसरी पारी के अंदर तमिलनाडु की टीम मात्र एक सौ बासठ रन पर ऑल आउट हो गई और इस मैच को पारी और 70 रन के अंतर से हार गई, जिसके चलते मुंबई की टीम ने रणजी टूर्नामेंट के फाइनल में अपनी जगह कायम कर ली। ऐसे में सेमीफाइनल मैच के अंदर शानदार जीत के असली हीरो शार्दुल ठाकुर रहे हैं। आपको बता दें, पहली पारी के अंदर शार्दुल ठाकुर ने 14 ओवर में 4 ओवर मेडन डालकर 48 रन देने के साथ दो बड़े विकेट हासिल कर तमिलनाडु को बड़ा स्कोर करने से रोक दिया। तो वहीं जब मुंबई की टीम बल्लेबाजी करने के लिए आई तो 106 रन पर सात विकेट गिर जाने के बाद शार्दुल ठाकुर ने बल्लेबाजी के जरिए आठवें विकेट के 100 और नौवें विकेट के लिए उनासी रन की साझेदारी की। इस बीच शार्दुल ठाकुर ने 104 गेंद पर 13 चौके और चार छक्के की मदद से 109 रन की तूफानी पारी खेली और तमिलनाडु की टीम को बैकफुट पर डाल दिया। इस बीच इन्होंने 105 की स्ट्राइक रेट से बैटिंग करी थी। तो वहीं जब दूसरी पारी में तमिलनाडु की टीम बल्लेबाजी करने के लिए आई तो उस समय शार्दुल ठाकुर ने 10 ओवर के अंदर 16 रन देते हुए चार मिडन ओवर डाले और दो बड़े विकेट हासिल किए और मुंबई की टीम को इस मैच में पारी और 70 रन के दम पर जीत दिलाई।